ओम शांति, आप सबका स्वागत है। आज हम कर रहे हैं सत्रह अगस्त के ईश्वर वरदान की रिकॉर्डिंग, जहां परमपिता परमात्मा चाहते हैं कि हम अटूट निश्चय के द्वारा हम अपने अंदर जो क्वेश्चंस आते हैं, प्रश्न आते हैं, कैसे होगा, कहाँ होगा, कैसे कर पाएंगे, पता नहीं कर पाएंगे, नहीं कर पाएंगे, ये सारे जो क्वेश्चंस हैं, ये मेरे साथ ही क्यों हो रहा है, मेरी ज़िंदगी में क्यों हो रहा है, मेरी फैमिली के साथ क्यों हो रहा है, मेरे शरीर के साथ ऐसे क्यों हो रहा है, ये सारे क्वेश्चंस के हमें आंसर्स मिल जाएंगे। तो देखें परमात्मा कहते क्या हैं। परमात्मा कहते हैं अटूट निश्चय के आधार पर विजय का अनुभव करने वाले सदा हर्षित और निश्चिंत भवा। हर्षित और निश्चिंत भवा, ये दो क्वालिटीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है। सदा हर्षित रहना, नो मैटर what, जो भी हो जाए जीवन में, अकाल आ जाए, गरीबी आ जाए, भूखमारी आ जाए, लेकिन तब भी अगर आप खुश रह सकते हो तो आपके अंदर इतनी ताकत है कि आप वो प्रॉब्लम का सॉल्यूशन ढूंढ सकते हो। लेकिन प्रॉब्लम नहीं कहेंगे उसको, उस सिचुएशन से आप निकल सकते हो। परमात्मा कहते हैं कि आज की दुनिया में गरीब जो लोग हैं वो ज़्यादा सुखी हैं आज, उनके अंदर भावनाएं ज़्यादा हैं, उनके अंदर महसूसताएं ज़्यादा हैं, वो लोभ में नहीं आते हैं, इसलिए वो गलतियां भी नहीं करते हैं और बचे रहते हैं। हाँ, उनके पास में सुख सुविधाएं कम हैं हमारे से, लेकिन फिर भी वो ज़्यादा सुखी हैं अंदर से। तो परमात्मा कहते हैं वे सदा हर्षित रहते हैं, हमेशा ही निश्चिंत रहते हैं वो लोग, मेजॉरिटी। तो परमात्मा कहते हैं निश्चय की निशानी है मनसा वाचा कर्मणा, सोच, बोल और कर्मणा, संबंध और संपर्क, हर बात में सहज विजयी। कि आप हर चीज़ में बहुत आराम से, कोई चिल्ला रहे भी होगा आपके ऊपर, ब्लेम भी कर रहा होगा, लेकिन आपको उसका कोई असर नहीं पड़ेगा। आप बहुत ही सिंपल तरीके से जो आप कर सके वो कर सके, आप समझा देंगे उनको कि ये मेरी इतनी क्षमता थी, मैंने कर दिया इसको। बाकी उनको इरिटेशन हो रहा है एक्सपेक्टेशंस के अनुसार, वो उनकी बात है, उनकी प्रॉब्लम है। जहाँ निश्चय अटूट है वहाँ विजय की भावी टल नहीं सकती। कि निश्चय है कि मैं इस सिचुएशन से, इस प्रॉब्लम से बाहर निकला कि निकला, ये कोई नई बात नहीं है, लेकिन इसके लिए मुझे हर्षित रहना पड़ेगा और उसके साथ ही मुझे निश्चिंत रहना पड़ेगा। फिर परमात्मा कहते हैं ऐसे निश्चय बुद्धि ही सदा हर्षित और निश्चिंत रहेंगे। लेकिन जो बहुत ही स्ट्रेस रहते हैं, कैसे होगा, कहाँ होगा, कब होगा, कौन करेगा, उनकी रातों की नींद उड़ जाती है। किसी भी बात में यह क्या, क्यों, कैसे कहना भी चिंता की निशानी है। जो जिसको हंड्रेड परसेंट परमात्मा में निश्चय है वो कभी इन क्वेश्चंस के पास नहीं आएगा, क्यों हो गया, कैसे हो गया, क्यों हो रहा है मेरे साथ में, मेरे साथ ही क्यों हो रहा है, क्या उनको समझ नहीं है, उनको पता नहीं है, उनको ऐसे नहीं करना चाहिए था, ऐसे नहीं बोलना चाहिए था, ऐसे क्यों कर दिया, ऐसे। इसका मतलब भगवान में निश्चय नहीं है, इसका मतलब हम डुप्लीकेट हैं, चाहे हम भक्ति में हो चाहे हम ज्ञान में हो। तो हमारे अंदर परमात्मा के प्रति भक्ति भाव है, लेकिन परमात्मा पे निश्चय हंड्रेड परसेंट नहीं है। किसी भी बात में यह क्या, क्यों, कैसे कहना भी चिंता की निशानी है। निश्चय बुद्धि निश्चिंत आत्मा का स्लोगन है। क्या स्लोगन हो सकता है? जो हुआ अच्छा हुआ।
सीखा उससे ना, और उसमें कुछ राज छुपे हुए हैं। अच्छा है और अच्छा ही होना है। आज मैं आपके सामने आकर के ये सारी बातें कर रहा हूँ, मैं ब्रह्मा कुमारी से जुड़ा हूँ, ये सारी इतनी गहरी गहरी बातें सीख पा रहा हूँ क्योंकि मेरे जीवन में बहुत दिक्कतें आई थीं। वो दिक्कतें महसूस करते करते, फेस करते करते आज मैं यहाँ पहुँच गया हूँ। और आज मैं जब मैं वापस देखता हूँ मेरे जीवन में कि थैंक यू, ये सारी दिक्कतें मेरे जीवन में आई, तब ही जा कर के मैं परमात्मा के पास पहुँचा और मेरी कॉन्शियसनेस, चेतना थोड़ी ऊंची हुई है। अगर दिक्कतें ना आई होती तो आदतें बिगड़ गई होती, सुख की आदतें और बाहरी दुनियावी आदतें बिगड़ गई होती, और फिर अगर और लेट आता ये ज्ञान मुझे मिलता तो उस समय उसको ग्रहण करना, वो आदतों को निकालना बहुत मुश्किल हो जाता। सोचिएगा ज़रा, सबसे मुश्किल है आदतें चेंज करना। तीस साल की आदतें, पैंतीस साल की आदतें, चालीस साल की आदतें चेंज करना मुश्किल हो जाता है। तो इसलिए मैं थैंक यू बोलता हूँ, जो हुआ अच्छा हुआ, जो हो रहा है अच्छा हो रहा है, और जो हो रहा है वो भी और भी अच्छा ही होना है, आपके साथ भी मेरे साथ भी। वह बुराई में भी अच्छाई का अनुभव करेंगे क्योंकि कुछ ना कुछ वहाँ से निचोड़ निकलने वाला है। लॉस में भी कहीं ना कहीं प्रॉफिट है, कहीं ना कहीं हमें नुकसान हुआ है उसमें भी कहीं ना कहीं हमारी तरक्की है, कहीं प्रमोशन नहीं मिली उससे अच्छी ऑफर कहीं और मिल रही है, कुछ चेंज होने वाला है अपने जीवन में, जॉब छूट गई, कुछ ना कुछ अच्छा होने वाला है। तो हर चीज़ में कुछ ना कुछ अच्छा है। हाँ, किसी को बीमारी आ गई, किसी को कैंसर हो गया, फोर्थ स्टेज कैंसर है, लास्ट मोमेंट है, आप कहेंगे कैसे हो सकता है इसमें अच्छा हो गया? उस आत्मा का इतना ही पार्ट था दुख महसूस करने का, उसको अब मुक्ति मिल रही है इस चीज़ से, ये भी अच्छा है ना कि उसको दस साल तक, पाँच साल तक, दो साल तक, तीन साल से उसको कीमोथेरेपी देते थे, तड़पता तड़पाते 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 उसको उतना लंबा जीवन है। लेकिन हाँ, आप ब्रह्मा कुमारी इसमें आकर के आप सीख सकते हैं, कलाएं सीख सकते हैं। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो कि फोर्थ स्टेज कैंसर से निकल चुके हैं। अगर आप सुन रहे हैं और अगर आपको भी पता है कि ऐसे कोई व्यक्ति है जो कि fourth stage cancer, third stage cancer में हो, उसके पास जाइए, उसको कहिए कि आप ब्रह्मा कुमारी में जाकर के निःशुल्क सीखिए इस ज्ञान को, जिसके द्वारा आप अपने अंदर इतनी ताकत ला सकते हैं, आप अपने आप को हील कर सकते हैं। प्रूफ्स हैं लोगों के बहुत सारे, देखने जिनको नहीं दिखता था वो देखने सुन शुरू हो गए, जिनको सुनाई नहीं देता था वो सुनना शुरू हो गए। कैंसर जैसी बीमारियां, डायबिटीज़ जैसी बीमारियां बहुतों की ठीक हो चुकी हैं, कोरोनरी आर्टरी डिजीज़ तक ठीक हो चुका है, हार्ट प्रॉब्लम्स ठीक हो चुकी हैं, ब्लॉकेजेस निकल चुके हैं। ये कैसे हो पा रहा है? ये सब कुछ पॉसिबल है मेडिटेशन की पावर है। कोई और मेडिटेशन नहीं, जो कि ऐसी मेडिटेशन जो कि आपको परमात्मा से जोड़ रही हो, वो मोमबत्ती से नहीं, सांसों से नहीं, वो पॉइंट से नहीं, उसमें किसी चीज़ भौतिक चीज़ की नहीं, पर आप भौतिक की बात कर रहे हैं यहाँ पर, क्योंकि ऊर्जा वहाँ से आने वाली है। कैंडल आपको कोई ऊर्जा देने नहीं वाली, आपकी सांसें आपको कोई ऊर्जा देने नहीं वाली जो कि आपको हीलिंग के लिए चाहिए। तो परमात्मा कहते हैं वह बुराई में भी अच्छाई का अनुभव करेंगे। चिंता शब्द की भी अविद्या हो गई, उनको पता ही नहीं होगा चिंता होता क्या है, बिकॉज हमेशा हर्षित मुख, हमेशा कोई भी प्रॉब्लम आ जा रहा है हो जाएगा, ठीक हो जाएगा, कोई बड़ी बात नहीं है। हर दिन अंधकार नहीं रहता है, अंदर हर दिन रात नहीं रहती है, चौबीस घंटे की रात है फिर दिन आता है, ये भी चीज़ सॉल्व हो जाएगी।
इस निश्चय के साथ आप जाइए, चिंता मुक्त होकर के जाइए और ब्रह्मा कुमारी में कोर्स करिए, आपको भी बहुत ही ज़्यादा सुकून मिलेगा, शांति मिलेगी। इसके साथ ओम शांति।